दोस्तो अगली वीडियो में हमने आपको एक स्कूल का वीडियो दिखाया था जिसमें मैं बहुत डर गया था वहाँ पे एक मुझे कुछ काली सी परचाई दिखी थी जो मेरी तरफ ही आ रही थी तो मेरे दोस्त के साथ मैं उसका जान जोखम में नहीं डालना चाहता था मैं फिर उसको explore करूँगा मैं हिम्मत करूँगा एक बार और किसी तामत्री के अवशकता होगी उसमें और आज मेरे एक दोस्त ने मुझे एक कुए के बारे में बताया है उस कुए के जो कहानी है वो बहुत ही डरावनी है कहते हैं कि यहां एक बथान है जिसमें लोग गाई बगेर बांधा करते हैं उस बतान में वहां पे कई लोगों को उस कुए में मार के फेक दिया गया था और वहां पे कुछ जानवर ऐसे पकड़े जाते हैं रात में जो जानवर पकरने के लिए रात में लोग आये थे वो भी कुए में गिर के मर गए तब से लेके यहां पे बहुत कहानी पर चली थे यहां रात में लोग सोते नहीं है उस बथान में और डर के मारे बहुत सारी घटनाई घटी है ऐसी मैं उसका ही आज एक्सप्लोर करूँगा और आपको वकुआ भी दिखाऊंगा और अगर ऐसी कुछ घटनाई घटी है मैं मेरे दोस्त के साथ फिरा घटी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं अगर हमारे चैनल को आपके कहानी अच्छी लगती है और कुछ ऐसी सची घटनाई है तो हम आपको एक गिप्ट इनाम के तरपर देंगे और हम आपको दिखाना चाहते हैं उस कुवे के बारे में यह रहा वो कुआ यही कुआ है और यह बठान है इसमें लोग गाई बागर वांते हैं लेकिन यहाँ पर रात में कोई नहीं रहता है अभी रात का समय है और अभी कोई यहाँ पर नहीं है और यह कुआ के पास में लेके जा रहा हूँ आपको अगर कुछ ऐसी घटनाई घटी है तो मैं चाहूंगा प्या मेरा सहयोब करेंगे यह कुमा है चोटा सा है और यही यह पुरा पीछे जंगल है बत्हान है यहां पे लोग अपनाinte करतेачकर है गाॉँ में हेती की जगा है और एकसर और यह वह कुमा है तो दों करती कहाँ सुरूथ के सारी कहाँ हैं के और मैं आपको आगे भी दिखा देता हूँ थोड़ा सा ऐसी घटना अभी तक तो कोई नहीं घटी है हमारे साथ हम आपको और आगे दिखाना चाहेंगे लाइफ से उस तरफ कुछ जंगल है जहां पर कहते हैं कि लोग यहां सिकार करने आते थे तो एक लड़के की मौत हो गई थी और एक पिता और पुत्री उसकी लड़की आई थी कुछ लड़ने की आवाज आ रही है कुछ जानवर हो सकता है या कुछ असी घटना एं घटी है तो कुछ दिख रहा है लाइफ ठीपरे आप गारी करिप्रिया चालू रखना और आगे अगे